हेलो एवरीवन, मैं पल्लवी एक बार फिर से आप सारे लोगों का स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल Aspirants Live में। आज की क्लास में हम देखेंगे लोकसभा से रिलेटेड जो है कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। और लोकसभा से इसलिए क्वेश्चन है कि अभी अभी आप लोगों को जस्ट पता है कि लोकसभा का चुनाव हुआ है, तो इससे जो है एग्जाम में आपके क्वेश्चन बन सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के पहले सवाल से और देखते हैं हमारा जो पहला सवाल है वह क्या कह रहा है। तो हमारा पहला सवाल है कि स्वतंत्र भारत की लोकसभा का पहला सत्र कब आयोजित किया गया था? हमारा भारत जो है जब स्वतंत्र हुआ तो कब स्वतंत्र हुआ था? पंद्रह अगस्त पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को जो है भारत आजाद हुआ था। तो स्वतंत्र भारत की लोकसभा, अब हम लोकसभा को थोड़ा सा पहले जान लेते हैं कि लोकसभा क्या है। तो लोकसभा सांसद के जो हैं दो जो दो भाग हैं, जैसे कि लोकसभा और राज्यसभा। लोकसभा और राज्यसभा। लोकसभा को निम्न सदन कहा जाता है। क्या कहा जाता है लोकसभा को? निम्न सदन कहा जाता है और राज्यसभा को उच्च सदन कहा जाता है। तो लोकसभा का पहला सत्र जो है वह कब आयोजित किया गया था? तेरह जून उन्नीस सौ इक्यावन को, तेरह जून उन्नीस सौ बावन को, तेरह मई उन्नीस सौ बावन को या फिर तेरह मई उन्नीस सौ इक्यावन को। तो स्वतंत्र भारत की लोकसभा का जो पहला सत्र है वह कब आयोजित किया था आपका? तेरह मई उन्नीस सौ बावन को। तो ऑप्शन सी क्या हो गया आपका इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया। स्वतंत्र भारत की लोकसभा का पहला सत्र आपसे एग्जाम में पूछेगा कि कब आयोजित किया गया था, तो कब आयोजित किया गया था आपका? तेरह मई उन्नीस सौ बावन को जो है यह आयोजित किया गया था। यह जो है आपका भारतीय संसद का निम्न सदन है। पहला आम चुनाव जो है आपका कब हुआ था? तो पहला जो आम चुनाव है आपका वह आपका 25 अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन से कब तक? 21 फरवरी उन्नीस सौ बावन तक जो है आपका पहला जो है आम चुनाव हुआ था। पहला आम चुनाव जो है आपका यह हुआ था। अब हम देखेंगे कि पहली लोकसभा का जो गठन है वह कब हुआ था, तो वह आपका 17 अप्रैल, कब हुआ था? 17 अप्रैल उन्नीस सौ बावन को क्या हुआ था? तो पहली लोकसभा का गठन हुआ था। तो अभी हमने देखा कि एक क्वेश्चन से कितने सारे क्वेश्चंस बन सकते हैं, जैसा कि लोकसभा, तो लोकसभा आपका क्या हो गया? निम्न सदन हो गया। राज्यसभा अगर हम इसी में देख लें तो ये क्या हो गया? उच्च सदन हो गया। पहला सत्र कब आयोजित किया गया था? तो तेरह मई उन्नीस सौ बावन को जो है पहला सत्र आयोजित किया गया था। और अगर हम बात करें कि पहली आम चुनाव जो है वह कब हुई थी, तो पहली आम चुनाव जो है आपकी कब हुई थी? पच्चीस अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन से लेके इक्कीस फरवरी उन्नीस सौ बावन तक जो है आपका पहला आम चुनाव हुआ था। और अगर हम बात करें कि लोकसभा की गठन, तो 17 अप्रैल उन्नीस सौ बावन में जो है आपका इसका गठन किया गया था। अब हम देखेंगे अगले सवाल को। तो हमारा अगला सवाल है कि सत्रहवीं लोकसभा में गुजरात में जो है कितने लोकसभा क्षेत्र हैं? सत्रहवीं लोकसभा चुनाव कब हुआ था भाई? तो ये चुनाव आपका 2019 में हुआ था। कब हुआ था? 2019 में हुआ था। और अगर अभी हम देखें तो 2024 में कौन सा चुनाव हुआ है, तो आपसे एग्जाम में पूछ सकता है कि 2024 में जो है आपका कौन सा लोकसभा का चुनाव हुआ है, तो आपका 18वीं जो है लोकसभा चुनाव हुई है। तो गुजरात में कितने लोकसभा के क्षेत्र हैं? 24, 30, 28 या फिर 26। तो कितने सीट थे आपके? 26 सीट थे। कितने सीट थे? 26 सीट जो थे आपके वह सत्रहवीं लोकसभा चुनाव में गुजरात में थे। अगर हम बात करें अभी जो है हमारे प्राइम मिनिस्टर Narendra Modi, वो जो है उनका घर जो है आपका कहाँ है? तो उनका घर जो है आपका वह गुजरात में है। और गुजरात जो है वह भारत के किस भाग में? तो पश्चिमी भाग में पड़ता है। किस भाग में? पश्चिम भाग में पड़ता है। और उस बार जो है आपका सत्रहवीं लोकसभा चुनाव में जो है आपका क्या हुआ था? तो 26 के 26 सीट जो है आपके कौन जीते थे? तो बीजेपी जो है आपके वह 26 के 26 सीट जो है वह जीते थे। कब? तो सत्रहवीं लोकसभा चुनाव में। और अगर हम इसके बाद बात करें कि ये जो सत्रहवीं लोकसभा का जो चुनाव है यह भारतीय जनता पार्टी, हम बीजेपी को क्या बोल सकते हैं? भारतीय जनता पार्टी, भारतीय जनता पार्टी, भारतीय जनता पार्टी मतलब बीजेपी। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे कि लोकसभा का पहली बार विधिवत डैश को गठन किया गया था। विधिवत जो है इसका गठन कब किया गया था? 20 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन को, 17 अप्रैल उन्नीस सौ बावन को, 18 जनवरी 1950 को या फिर 26 अप्रैल 1950 को। तो कब जो है आपका लोकसभा का विधिवत जो है पहली बार गठन किया गया था? तो कब किया गया था आपका यह गठन? तो यह गठन जो है आपका 17 अप्रैल उन्नीस सौ बावन को जो है आपका यह गठन किया गया था। अगला सवाल देखेंगे तो अगला सवाल है कि नवंबर 2022 तक लोकसभा के अध्यक्ष कौन थे? अभी की नहीं, आपकी कब की बात है यह? तो नवंबर 2022 तक जो है वो लोकसभा के अध्यक्ष कौन थे? द्रौपदी मुर्मू, Narendra Modi, ओम बिरला या फिर अमित शाह। तो अमित शाह जो है आपके नवंबर 2022 तक के, नवंबर 22 में क्या थे वो आपके लोकसभा के अध्यक्ष थे। कौन? तो ओम बिरला। तो आपका ऑप्शन सी क्या हो गया आपका, इसका राइट आंसर हो गया। अगर हम द्रौपदी मुर्मू की बात करें तो वह आपकी कौन है अभी? राष्ट्रपति हैं। अगर आपसे पूछे एग्जाम में कि दूसरी महिला राष्ट्रपति तो द्रौपदी मुर्मू और पहली महिला राष्ट्रपति तो श्रीमती प्रतिभा देवी सिंह पाटिल। लेकिन वहीं आपसे अगर एग्जाम में पूछ दे कि पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति कौन, तो आपकी कौन हो जाएंगी वो? द्रौपदी मुर्मू। Narendra Modi की बात करें तो वो आपको पता है कि 2014 से जो है वह कंटिन्यू क्या है, हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर हैं। कौन? तो Narendra Modi. और इस बार भी वो जो है आपके 2024 के भी चुनाव में वो क्या बने हैं, तो प्राइम मिनिस्टर बने हैं। अगर हम अमित शाह की बात कर लें तो अमित शाह जो है वह आपके कौन है, तो वह आपके गृह मंत्री हैं। कौन है? गृह मंत्री हैं। और इस बार भी इन्हें गृह मंत्री ही बनाया गया है। किन्हें? तो अमित शाह को। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे कि लोकसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए। लोकसभा का जो सदस्य बनते हैं उनकी न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए। जैसा कि आप सभी को पता होगा कि स्टूडेंट्स जो एग्जाम देते हैं तो उनमें भी जो है न्यूनतम आयु और अधिकतम आयु दी जाती है कि कितने से कितने उम्र तक के जो बच्चे हैं वह फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। वैसे ही आपका हमारे संविधान में भी है कि लोकसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए। ऑप्शन है आपका 25, 30, 32 और 35। तो कितनी होनी चाहिए? तो आपका होनी चाहिए 25। कितनी होनी चाहिए? न्यूनतम आयु जो है आपका 25 होना चाहिए। तो ऑप्शन ए क्या हो गया आपका, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो गया। और अगर हम बात करें कि इसका जो चर्चा है वह कौन से आर्टिकल में है, तो इसका जो चर्चा है हमारे संविधान में कौन से आर्टिकल में है, तो 84 आर्टिकल, आर्टिकल 84 में जो है आपका इसकी चर्चा की गई है, जिसमें कि कहा गया है कि लोकसभा का जो सदस्य बनेंगे उनकी जो न्यूनतम आयु है कितनी होनी चाहिए, तो 25 ईयर होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे कि स्वतंत्र भारत की लोकसभा का पहला सत्र कब आयोजित किया गया था। तो कब किया गया था? यह जो आपका लोकसभा का पहला सत्र जो है वो आयोजित किया गया था आपका 13 मई उन्नीस सौ बावन को जो है आपका यह आयोजित किया गया था। और लोकसभा और राज्यसभा को अभी हमने जाना कि लोकसभा जो है आपका क्या है, तो लोकसभा जो है आपका वह निम्न सदन हो गया। अगर हम बात करें तो अगर हम संसद की बात करें तो इसे हम दो भाग में डिवाइड कर सकते हैं, एक लोकसभा और एक राज्यसभा। तो लोकसभा को हम क्या कहते हैं, निम्न सदन कहते हैं, और राज्यसभा को क्या कहते हैं, उच्च सदन कहते हैं। और अगर हम अभी लोकसभा के सीट की बात कर लें तो अभी आपकी कितनी है, 543 है। और अगर हम 2022 की बात करें, 2019 की बात करें, जब चुनाव हुआ था उस टाइम जो है आपकी लोकसभा की सीट कितनी थी, तो 550 जो है आपकी लोकसभा की सीट थी, जिसमें आपका क्या था, जो जिसमें आपके दो मनोनीत सदस्य होते थे, जिन्हें कौन नियुक्त करता था? तो राष्ट्रपति नियुक्त करते थे, जिन्हें क्या किया गया है? तो 2019 में ही दो एक संविधान संशोधन किया गया। कौन सा संविधान संशोधन? तो 104वीं संविधान संशोधन 19 में किया गया और 19 के तहत 20 में जो है आपका ये मनोनीत सदन, जिसे हम क्या कहते थे? एंग्लो इंडियन के नाम से जानते थे। किस नाम से? एंग्लो इंडियन। इसे क्या कर दिया गया है? तो इसे जो है आपका हटा दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम देखेंगे कि संसद के निचले सदन की अधिकतम सदस्य संख्या क्या है, तो अभी आपने पढ़ा, देखा या फिर आप सभी लोग को पता होगा कि कितने सदस्य हैं टोटल। तो अभी जो है आपके 543 हैं। कितने हैं? 543 हैं। लेकिन अगर हम इस ऑप्शन के अनु-, अनुसार जाएं कि संसद के निचले सदन यानी कि लोकसभा में, किसमें? लोकसभा में जो है अधिकतम सदस्य संख्या क्या है, अधिकतम पूछ रहा है आपका। अभी तो आपका कितना है? 543 है। तो अधिकतम जो है कितने सदस्य संख्या है? 500, 590, 592 या फिर 250। आपका इसका राइट आंसर क्या हो गया? 552। क्या हो गया? 552 जो है आपके इसके अधिकतम सदस्य हैं। तो ऑप्शन सी क्या हो गया आपका इसका राइट आंसर हो गया। जिसमें हम देखेंगे कि 530 जो है आपका वह राज्यों से चुने जाते हैं। कहां से चुने जाते हैं आपके? राज्यों से चुने जाते हैं, चुने जाते हैं। और 20 जो है आपका केंद्र शासित प्रदेश, केंद्र शासित प्रदेश से चुने जाते हैं। और अगर हम दो की बात कर लें तो वही आपका हो गया जो कौन चुनते हैं? राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत होते हैं। अगर हम राष्ट्रपति की बात करें तो राष्ट्रपति की चर्चा अगर आपसे पूछे कि राष्ट्रपति की जो चर्चा है कौन से आर्टिकल में है, तो आर्टिकल 52 में जो है आपका राष्ट्रपति की चर्चा है। अगर आपसे एग्जाम में पूछ दे कि महाभियोग जो है किस पे लगाया जाता है और ऑप्शन दे दे, प्राइम मिनिस्टर दे दे, चीफ मिनिस्टर दे दे, राष्ट्रपति दे दे या फिर राज्यपाल दे दे, तो आपका जो है किस पे लगाया जाता है महाभियोग? वो राष्ट्रपति पे लगाया जाता है। एक महाभियोग ऐसा है जो कि आपका और किन्हीं पे नहीं लगाया जाता, ना प्राइम मिनिस्टर, ना चीफ मिनिस्टर, ना गवर्नर, सिर्फ किस पे लगाया जाता है? प्रेसिडेंट पे लगाया जाता है। राष्ट्रपति पे जो है आपका सिर्फ महाभियोग लगाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम देखें तो लोकसभा का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए आपकी? तो 25 होनी चाहिए। और इसकी चर्चा किस आर्टिकल में की गई है? तो 84 में की गई है, की गई है हमारे संविधान में जो है 84 में जो है इसकी चर्चा की गई है। अगर हम बात करें हमारे संविधान को कि तो हमारा संविधान को जो है, हमारे संविधान को बनने में कितना टाइम लगा था, तो 2 वर्ष 11 महीना 18 दिन। कितने दिन लगे थे? अगर हम बात करें संविधान की संविधान की, तो कितने वर्ष लगे थे? दो वर्ष ग्यारह महीना अठारह दिन हमारे संविधान को बनने में लगा था। और इसे अपनाया कब गया था और इसे जो है लागू कब किया गया था? तो इसे अपनाया गया था आपका 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। कब अपनाया गया था? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अपनाया गया था और 26 जनवरी 1950 को जो है आपका लागू किया किया गया था। आपसे एग्जाम में एक और चीज पूछ सकता है कि 26 जनवरी को ही क्यों? क्योंकि बन तो हमारा संविधान गया था नवंबर में ही, तो 26 जनवरी को जो है पहली बार रावी नदी के तट पे, कहाँ पे? रावी नदी के तट पे जो है पंडित जवाहरलाल नेहरू ने क्या किया था? तो हमारे भारत की जो शान है झंडा, वह फहरा, वहां जो है फहराया गया था। इसलिए उस 26 जनवरी को के दिन को याद रखने के लिए जो है संविधान को लागू कब किया? तो 26 जनवरी 1950 को जो है आपका लागू किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि राजस्थान से लोकसभा सदस्यों की कुल संख्या है। राजस्थान से जो है लोकसभा सदस्यों की कुल संख्या कितनी है? 20 है, 25 है, 22 है या फिर 24 है? तो कितनी है आपकी? 25। कितनी है राजस्थान से लोकसभा की जो सदस्यों की संख्या है कुल 25 है। नेक्स्ट क्वेश्चन को हम देखेंगे तो अगस्त 2021 तक कितनी महिला सदस्य ने लोकसभा अध्यक्ष का पद संभाला है? एक, दो, शून्य या फिर तीन। अगस्त 2021 तक कितनी महिला सदस्यों ने क्या किया है? लोकसभा अध्यक्ष का पद जो है आपका संभाला है। तो कितनी ने? दो महिला जो है लोकसभा पद का क्या की है? अध्यक्ष को संभाला है। कौन कौन? तो पंद्रहवीं और सोलहवीं देख लें अगर हम, पंद्रहवीं और सोलहवीं, तो यह जो है आपकी कौन है? एक है आपकी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से। कौन है? भारतीय राष्ट्रीय, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से आपके कौन है? मीरा कुमार। और अगर हम दूसरी बात करें तो भारतीय जनता पार्टी, भारतीय, भारतीय जनता पार्टी से अगर हम बात करें तो वो कौन है? तो वह आपकी है सुमित्रा महाजन। कौन है? सुमित्रा महाजन, सुमित्रा महाजन। ये दोनों महिला जो है आपकी क्या है? तो ये दोनों महिला आपकी लोकसभा अध्यक्ष की कब? तो 2021 अगस्त 2021 तक जो है ये दोनों महिला जो है वह लोकसभा अध्यक्ष का क्या की है? तो पद को संभाला है। कौन कौन? मीरा कुमार और सुमित्रा महाजन। कौन थी? तो पंद्रहवीं और सोलहवीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि लोकसभा लोगों का पहली बार विधिवत गठन डैश को किया गया था। लोकसभा का जो है पहली बार जो गठन है वह कब किया गया था? तो आपका यह विधिवत जो गठन है वह 17 अप्रैल उन्नीस सौ बावन को किया गया था।
तो ऑप्शन बी क्या हो गया आपका, इसका राइट आंसर हो गया। अगर हम बात करें कि आम चुनाव जो है पहला वह कब हुआ था, वह आपका उन्नीस सौ इक्यावन से बावन में हुआ था। कब हुआ था? उन्नीस सौ इक्यावन से बावन में आपका पहला आम चुनाव हुआ था, आम चुनाव हुआ था। अगर हम बात करें कि हमारा भारत कब आजाद हुआ था, तो भारत हमारा जो है 15 अगस्त 1947 को आजाद हुआ था। आजाद होने के बाद हुआ अब हमारे भारत जो है वह चलेगा कैसे, तो इसलिए क्या किया गया, एक संविधान को बनाया गया। वह संविधान बने कितने दिन में, तो दो वर्ष ग्यारह महीने अठारह दिन में जो है आपका यह संविधान बन के तैयार हुआ। और इसे ला, मतलब लाया गया कब, अपनाया गया कब, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। कब लाया गया? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को जो है आपका यह संविधान लाया गया, मतलब लागू किया गया, अपनाया, सॉरी अपनाया गया। और 26 जनवरी 1950 को जो है क्या किया गया, लागू किया गया। किस चीज को? संविधान को। और लोकसभा का पहली बार विधिवत गठन डैश को किया गया था, तो 17 अप्रैल उन्नीस सौ बावन में जो किया गया है। अगर आप देखें तो इन सारे चीज में भारत कब हुआ आजाद हुआ, 1947। फिर आपका क्या हुआ, तो 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को हमारा क्या बन के तैयार हुआ, दो साल बाद सैतालीस दो उनचास क्या बन के तैयार हुआ आपका, संविधान बन के तैयार हुआ। मतलब कि संविधान को अपना लिया गया उनचास, यानी फिर उन पचास और छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को क्या कर दिया गया, संविधान को लागू कर दिया गया। और संविधान के जस्ट एक साल बाद यानी कि उन्नीस सौ इक्यावन में आपका क्या किया गया, तो पहला जो है आम चुनाव किया गया। कब? उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ बावन में जो है पहली आम चुनाव की गई। तो ये आम चुनाव जो है आपका कब से कब तक चला था, तो ये अक्टूबर महीने में हुई थी, 25 अक्टूबर से लेके 21 फरवरी तक। कब से कब तक? 25 अक्टूबर से लेके 21 फरवरी तक जो है आपका यह आम चुनाव हुआ था। वीडियो अगर आप लोगों को अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।